हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका अपने यूट्यूब चैनल में आज की वीडियो में हम बात करने वाले हैं कि यूपी बोर्ड के परिच्छा 24 से नहीं होगी मई के पहले सब्ता में यूपी बोर्ड के परिच्छा थुरू हो सकते हैं हेलो फ्रेंड्स अब सभी का अमारे यूट्यूब चैनल में बहुत बहुत स्वागत है आज की वीडियो में हम बात करने वाले हैं यूपी बूर्ड एक्जाम 2021 की परिच्छा जो हैं वो अब 24 अप्रल की जगह अब मैं की पहले सप्ता में से हो सकते हैं पंचैत चुनाओ के अकारण यूपी बूर्ड परिच्छा के कारकरम में बदलाव हो गया 24 अप्रेल की जगह अब मैं की पहले सप्ता से परिच्छाएं स्टार्ट सुरू होंगी होले से ठीक पहले सकता है स्मार्च कोदे सुचना जारी होने से उसे विदिवत चुनाओ कराने के लिए विया लिजन चाहिए यूपी बूर्ड एक्जाम 2021 परिदेश में जब यूपी बूर्ड की आई स्कूल वाइट्रमिट की परिच्छाएं 24 अप्रेल से 12 मैं तक कराने का कारकरम गोसित किया गया था तब राजे निर्वाचन आयोग का भी परिच्छाएं 24 अप्रेल से तो नहीं होंगी नई तरीखों के बारे में डॉक्टर सर्माने कहा कि यह तो पंचाए चुनाओं के बाद ही बूर्ड परिच्छाएं कराई जाएंगी ऐसे में बूर्ड परिच्छा अब 24 अप्रेल से तो नहीं होंगी नई तरीखों के बारे में डॉक्टर सर्माने कहा कि यह तो पंचाए चुनाओं के कारगर्म करेंसार तैय होगी सुत्रों के मताबग मादमिक मादमिक सिच्छा बिबाग के अफसर बोड की परिच्छा जदा टालने के पच्छ में नहीं है ताकि 10 जून के आज पर नतीजे गोस्त किया जा सके जोकि के अज़िन कि मादमिक सिच्छा बोड की परिच्छा एंग चार माई से शुरू हो तो यह थी आज के वीडियो में हमने आपको बताया कि यूपी बोर्ड की परिच्छा है चौबिस अपरल की बजाए मई के पारे सब्सक्राइब करें और बेल आकन को प्रेस करने जिसे हम कोई भी इंपूरेंट वीडियो डाले तो उसकी नोटिफिकेस सबसे पहले आपके पा